दोस्तों, आज के इस वीडियो में जो बताने वाला हूँ वो लगभग सभी लोग जानते होंगे, कई बार सुना होगा लेकिन इस्तेमाल नहीं किया होगा। और इसके अलावा जो और भी कई उपयोग हैं उसके मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं है, छोटा सा ही वीडियो है। आप धैर्यपूर्वक इसको देखें और अपने जीवन में इस्तेमाल की आवश्यकता हो तो इसको इस्तेमाल ज़रूर करें। बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं, पुराने समय से ये नुस्खा चला आ रहा है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, जब किसी को ब्रेन हेमरेज हो जाता है, पैरालिसिस हो जाते हैं, या किसी को जब ब्रेन स्ट्रोक पड़ता है तो तुरंत ही हॉस्पिटल ले जाते हैं। उस पेशेंट को ले जाना चाहिए, अच्छी बात, ले जाइए आप। लेकिन ब्रेन स्ट्रोक, पैरालिसिस और ऐसी समस्याएं जब होती हैं तो मस्तिष्क में, ब्रेन में ब्लड क्लोटिंग हो जाती है, ब्लड का थक्का जम जाता है, खून जम जाता है अंदर। उसको निकालने के लिए जो मैं उपाय जो बताऊंगा आपको वो आप करिए। साधारण सिंपल सा उपाय है, वो उससे आराम से आपका ब्लड जमा हुआ है वो निकल जाएगा। अगर आप सारे दिन मानसिक मेहनत करते हैं, चाहे शारीरिक मेहनत करते हैं, उसके बाद रात को अगर छः से आठ घंटे की नींद ले लेते हैं तो अगले दिन दोबारा से एकदम फ्रेश और तरोताज़ा महसूस करते हैं, एकदम एक्टिव महसूस करते हैं अपने आप को। तो दोस्तों, छः से आठ घंटे की नींद हर व्यक्ति के लिए ज़रूरी है, चाहे वो शारीरिक मेहनत करता हो और चाहे वो मानसिक मेहनत करता हो। लेकिन नींद आना हर किसी के बस की बात नहीं है। दोस्तों, उन लोगों को पूछिए जिनको जरा सी जरा सी बात का टेंशन हो जाता है या जिनको किसी बड़ी टेंशन की वजह से अनिद्रा रोग है, पहले से ही नींद नहीं आती है, या जिनको माइग्रेन की प्रॉब्लम है, जिनको सिरदर्द रहता है। माइग्रेन की प्रॉब्लम जो है उसका एलोपैथी में कोई इलाज नहीं है दोस्तों। ये उपचार जो मैं बताने वाला हूँ, इससे आपका पुराने से पुराना माइग्रेन ठीक हो जाएगा। चाहे टेंशन से सिरदर्द हो, चाहे माइग्रेन हो, किसी प्रकार का आपको सिरदर्द हो, आपको नींद नहीं आती हो, आपको बार बार छींकें आती हों, आपके घर परिवार में कोई ऐसा व्यक्ति हो जो बहुत तेज तेज kharrate लेता हो, खुद तो सोता है चैन से लेकिन और लोग उसके खर्राटों से परेशान हों और वो आपको सोने नहीं देता हो। इसके अलावा आपको याददाश्त की समस्या है, आपकी याददाश्त बहुत वीक हो गई है, आपको पढ़ा लिखा याद नहीं रहता, या आप घर से बाहर जा रहे हैं, आपने ताला लगा दिया और दस कदम करने के दस कदम चलने के बाद ही आप दोबारा देखने जाते हैं कि मैंने ताला लगा दिया या नहीं लगा दिया। तो इस तरीके की जो समस्याएं हैं उनके लिए एक ही उपचार है, मैं इस वीडियो में जो बताना चाहूँगा। इसके अलावा जिन लोगों को साइनस की समस्या है, साइनोसाइटिस जिसे बोलते हैं, कुछ छींकें आती रहती हैं, किसी भी चीज़ से एलर्जी रहती है उनको, बार बार छींकें आना, कफ खांसी की दिक्कत हो जाना, और ऐसे लोग जिन्हें छींकें आती हैं और नाक से पानी भी बहता है, तो उन लोगों के लिए ये उपचार बहुत ही कारगर सिद्ध हुआ है। तो दोस्तों ये उपचार है देसी गाय का घी रात को नाक में डालना है, दो दो बूंद गुनगुना करके, और ये आप आराम से कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं। दोस्तों जो मिर्गी रोग के रोगी होते हैं, जिनको मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, उनको भी आप ये रेगुलर अगर पंचगव्यम गौघृत मिल जाए तो बहुत ही उत्तम है। उनके मिर्गी के दौरे आप जब लगातार यूज करेंगे इसको तो धीरे धीरे से कम होने लगेंगे। जिनको स्नोफीलिया की दिक्कत है, जिनको बार बार सर्दी जुकाम कफ खांसी होती रहती है, उनके लिए भी आप ये यूज कर सकते हैं। दोस्तों जिन लोगों के बाल झड़ते हैं वो तरह तरह के शैम्पू, तरह तरह के तेल यूज करते रहते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है कोई चीज़ से रिजल्ट ही नहीं आता है। तो कई बार ऐसा होता है कि नाक में रेगुलर गाय का घी डालने से भी आपके बाल तक झड़ने बंद हो जाते हैं। आपने देखा होगा जब किसी बड़े हॉस्पिटल में जाते हैं तो ई एन टी का एक डॉक्टर अलग ही होता है, ईयर, नोज और थ्रोट। तो इन तीनों से संबंधित जो समस्याएं हैं, अधिकतर समस्याएं आप रेगुलर अगर गाय का घी नाक में डालते हैं रात को सोते वक्त दो दो बूंद, तो ये आपकी सारी समस्याएं ख़त्म हो जाती हैं। तो दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी? अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसी प्रकार की हेल्थ रिलेटेड और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर, कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।